दोस्तो आज हम बात करें BCCI की जो कि है Board of Control for Cricket in India आज मैच था है इंडिया और श्री लंका का गोहाटी में होना था मैच उसमें क्या हुआ कि इन्होंने बारिश हुई थी कुछ समय के लिए एक घंटे सवा घंटे ओन और आफ बारिश हुई थी लेकिन इन्होंने पिछेद अच्छे से धकी थी अपने हिसाब से और तब भी उसका उसके अलावा दो गंटे से जादा से आप पुने तीन गंटे से मैच के रिजियों होने का और सब लोग इंजार करे थे पचास दजार लोग का मैच देखना है थे और हुआ ये कि पिछ का कुछ हिससे सूख नहीं पाए इसलिए मैच नहीं हुआ ये जो पिछ सूख नहीं पाए ये चीज आपका भी इंग्लेंड में ऑस्ट्रेलिया में न्यूजलेंड में साथ आफ्रिका में किसी भी कंट्री में ने देखेंगे जिनका डेनेज सिस्टम अच्छा है और जिनका रेविन्यू BCCI का क्या आसपास भी नहीं है BCCI दोस्तों 3,000 करोड रुपे से जादा हर साल कमाती है और एक जो मोबाइल कवर होता है मोबाइल एक कवर होता है आपने देखा होगा UK England में कभी भी माच होता है या इन सब कंट्री में उस्टिलिया England, New Zealand, South Africa में तो वो मोबाइल कवर जो है वो पिच को कवर करके रखता है उससे पिच में इस तरह के डैंपनिस नहीं होती कि वो हटाया कवर और उसका पानी गिर गया था इसलिए पिच टैंप हो गई तो तीन हजार करोर रुपे BCCI कमाता है पांच लाग से ज़्यादा कि वो मोबाइल कवर नहीं आता है और BCCI इतना पैसा कमा के वो कवर अगर नहीं करीच सकती है डेजने फैसलिटीज ग्राउंड की अच्छी नहीं रख सकते तो BCCI प्लेयर्स का शायद से अपना पूरा ख्याल लग करे हैं लेकिन क्राउड का ख्याल और फैंस का बिल्कुल लेने ख्याल नहीं है पचास हजार लोग इस मैच को देखना है थे आप यह लगाईए कि मिनिमम टिकेट पांच सो रुपे का होता है इंटरनाशनल मैच में अगर हर आदमी सिर्फ पांच सो रुपे का टिकेट लेके भी आया है तो धाई करोड रुपे यह तो मैं फिकर कम करके बता रहा हूँ अराम से दस करोड रुपे की वल अगर इस देश में 50 ग्राउंड भी है और BCCI को हर ग्राउंड पे भी रखना पड़े तो धाई करोड से जादा खर्चा नहीं होगा BCCI का आप स्टेडियम मैच देखने जाते हैं कोई क्राउड के लिए फैसिलिटीज नहीं होती धक्का मुक्की करके आप पहुँचते हैं आपकी कोई सीट रिजर्व नहीं होती जो चाहे जहां चाहे बैठ सकता है आपके सामने लोग आके खड़े हो जाते हैं कोई कुछ नहीं करता पुलीस भी कुछ नहीं करती वहां पे खाना पचास गुना जादा रेट पे दिया जाता है अब वाश्रूम फैसिलिटीज भी कोई बहुत अच्छी नहीं है किसी भी ग्राउंड में अप इंडिया के चले जाई हैं और BCCI इतने रुपे कमाने के बाद आप एक मशीनरी अच्छी नहीं रख सकते आप अगर क्राउड के लिए फैसिलिटीज अच्छी नहीं रख सकते सीट्स यूके में वर्ल्ड कप तक में मैंने देखा था एक-एक सीट रिजर्व थी हर परसन की टिकेट के साथ यहां पर वर्ल्ड कप तक में किसी इसी टोर्नमेंट में रिजर्व नहीं होती है तो यह जो बी-सी यह अपने फैन्स अपने क्राउड के साथ कर रहा है जो कि उनको इतना लॉयल है और इतना पैशनेट के वारे में अगर फैन्स क्रिकेट दिखना छोड़ दे तो इस तेश में जो इतना रेविन्यू करिकेट साथ कमाया जाता है वो उसका कुछ नहीं कमाया जाएगा और उन फैन्स को आप इस तरह से टीट करें बिजिए इस यह बाड आद उफ यू और इट साथ आइम आप अपना पूरा जस्टिफाय हो वेरी बाड अटरली शेमफूल आप बिजिए इस लिस्निंग आप सार्व गंगली इस लिस्निग आप दादा इस लिस्निग आप इस लिस्निग